नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर दोस्तों हम आज बनाएंगे कटल की सब्जी और दोस्तों कटल की सब्जी बनाने में सबसे बड़ी मुसिबत क्या आती है कि कटल को छिलने की कटल में इतना दूद निकलता है उसका वह चिपची पासा पदार्थ उस फ़िद के पूरा और जिस परकार मैं बनाती हूं पगिल्पूद करें टरेस्ट चलने के सबगाए कुछाय। कढ़ा सब्सक्राइब गों कई लगा रही हूं और कुकर में ना इसे डार आ सीज़ सरफ डाल देंगे और इसमेs पानी ढला है मैंने और इसे भी माहिवे क्या जब में भेटे ़्ह contractor करें कि दूफ भी से लिए भी लिए फिर थीन भी से इस में डाल रहे हूं मैं एक इंच टुकड़ा अधरक का और छे साथ कलिया जो है लहसुन की में चील करके रखी हुई हूं यह और अब हम क्या करेंगे इसे पीस लेंगे ब्लेंड कर लेंगे और तब तक से यह देखिए दो विसी ला गया है था तो यह उबल चुका है हमारा जो है कटल जो है और यह देखिये तो इसे हम निकाल लेंगे और आतके वह मात्योनीम ह देन तो यह ना इसे क्वेशोटे ड्रैकल को सब्सक्रणार इ weapon कर देंगे था खता है क्तलं आग कितने दों कितने जह बनाँ से हम्ती है अब और क्रक्तयार जोश्यव मतलब आपको चिपकेगा नहीं दूद बगर नहीं लगेगा तो यह देखिए नाखुन से आप इस तरह से करेंगे नहीं हलका सब्रेस करेंगे न तो यह बस उपर का जो छिलका है पूरा अच्छे से उतर जाएगा बहुत ही आसानी से और होता है कि एक पंथ दो काज मतलब ए फिर बनाते हैं तो इसमें क्या होगा कि से बहुत कम लगेगा समय की बचत होगी तो इस तरह से हम क्या करेंगे कि छीषिए और आप इस तरह से नाखुन से नहीं चाहते हैं तो काट कर एप यह सकते हैं यह कर दोदूपक diesen ऌद इभाती हूँ तो विस vamp कि आप इस तरह से ल मतलब काम होता है आप इधर कुकर में चढ़ा दें उबलने के लिए इस तरह से लेगर के अठल को और इधर आप तर तक मसालों करेंगे तब तक से उबल जाएगा और यह देखिए मैं इसको काट ली हूँ अपने साइज में आप इसे काट लीजिए तो यह मैं अब कडाही मे इस तेल डाल देंगे सरसो के तेल में बनाएंगे फ्रेंस तो तेल जब गरम हो जाएगा तो हम कटे हुए जो है कठल को ढाल देंगे और इसमें डाल करकेam थोड़ी दिर के लिए से भून लेंगे तो यह देखिए मैं भून ले रही हूं और जब इसका हर्का सा कलर चीन हो जाएगा ना यह देखिए इस तरह से तो इसे हम निकाल लेंगे एक बरतन में कि भून करके तो कठल की सब्जी ने बहुत अच्छी लगती है अभी तो होली का तेवहार आ रहा है इसमें आप बनाएए और इसमें मैं अगें तेल डाल रही हूं सर्शो का और इसमें हम डालेंगे जीरा और एक दाल चीनी एक मैंने शुखी लालमी ची डाला है और एक जो ह करके रखी हूई हूँ इसमें मैं डाल रही हूँ इसमें और इसे भूल लेंगे तो थोड़े दिर बुनेंगे जब तक कि इसका इसका ठोड़ा जो है थोड़ा चेंज नहों जाए या देखिये तोड़ी देर भूनेंगे और ट्रमाटर डाला है हमने तो इसमें नमक डालेंगे थोड़ा सा और इसे भून लेंगे गंटिनुवस और अब डालेंगे इसमें मसाले तो मैं धनिया पॉड्रों डाली हुँ चमच एक जमाँ हल्दी पॉडर तोड़ा सा मैंने जीरा और गुर् और इन्सब को डाल करके अच्छे से भून लेंगे तो जितना तीःता अप खाते हैं उसके कोड़ीं आप लाल मिर्च डालिए और अब क्या करेंगे ना की इसमें को डi डाल देंगे यека यह भूनने के बाद में इसमें यह भूना वा क्ट्छल को डाल देंगे और कठल भी तेस्ट के कोड़िंग डालेंगे तो मैंने डाल दिया नमक और इसे फ्रै दिवा भून लेंगे और अब हम डालेंगे इसमें पानी तो जिस्तर से आप जितना ग्रेवी खाना चाहते हैं उसके एकॉड़िंग डालिए पानी थोड़ी सी लटपटी सी सब्जी अच्छी लगती है इसकी तो पानी डाल करके मैं ढख करके तीन से चाहर मिनट इसे हम कुग करेंगे और यह देखे हमारी कितनी अच्छी सब्जी बनकर के तयार हुई है बहुत ही बढ़ीया टेस्टी सी कठल की सब्जी और यह बन चुकी है मैं उतार दी हूं और देखे मैं शर्व करके दिखाती हूं तो फ्रेंड्स यह कठल की केर और बाब बाई